अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आएं तो प्लीज लाइक करें, सस्क्राइब करें और शेयर करें नमस्कार आप देख रहे हैं टैलेंटेट इंडिया और मैं हूँ राहुल तिवारी मध्यप्रदेश में लगातार बढ़ते अपराद का ग्राफ हमेशा ही सरकार और विपक्ष के बीच तलखी का कारण रहा है कही ना कही मध्यप्रदेश में जब भी अपराद बढ़े हैं विपक्ष ने सरकार पर इसके जिम्मदारी लादी है और सरकार पर तीखे आरोप लगा है जब भारती जनता पार्टी 15 वर्षों से मध्यप्रदेश में राज कर रही थी तब कॉंग्रेस का लगातार हमला बढ़ते अपरादों को लेकर भारती जनता पार्टी पर होता था और इसे लेकर अब जो आकड़े सामने आए हैं वे आकड़े बेहद ही चौकाने वाले हैं मध्यप्रदेश में बच्चों के प्रती अपराधों की संख्या सबसे ज्यादा है और इसे लेकर मध्यप्रदेश अभी भी अवल ही बना हुआ है एक सरकारी रिपोर्ट के अनुसार मध्यप्रदेश में हर साल बच्चों के प्रती होने वाले अपराधों की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है और यह आंकडे कही ना कही सरकार के लिए और मध्यप्रदेश के हम तमाम सारे नागरिकों के लिए भी चौका आने वाले हैं क्या कहती है रिपोर्ट आए दिखाते हैं आपको मध्यप्रदेश में अपराद के आंकडे लगातार पढ़ रहे हैं स्टेट क्राइम ब्यूरो की ताजा रिपोर्ट के अनुसार बच्चों के प्रती अपराद के मामले में मद्धप्रदेश देश में अवल स्थान पर है रिपोर्ट के अनुसार मद्धप्रदेश में हर रोज 27 बच्चे लापता हो रहे हैं पुलिस लगातार इन अपराधों पर नियंतरण करने की कवायदों में जुटी रहती है, लेकिन इन आकडों में लगातार विर्धी जारी है। बदेश पुलिस के स्टेट क्राइम वीरों की ताजा रिपोर्ट में 2018 में प्रदेश में 9800 बच्चे लापता हुए। वहीं साल 2017 की तुलना में 2018 में लापता मामले में 7 प्रतिशत की विर्धी हुई। तो जुड़वां बच्चों के अपरण और हत्या के बाद लापता बच जादा 88,908 मामले सामने आए। साल 2016 में हर रोज बच्चों के खिलाफ ज्यादती के 38 मामले सामने आए। साल 2016 में 8,503 बच्चों की गुमशुदगी के मामले दर्ज हुए। इन मामलों में 6,037 लड़कियां शामिल थी। रिपोर्ट के अनुसार 2004 से 2016 के बीच बच्चों क अपहरण के 23,99 मामले दर्ज हुए। साल 2017 में 9,200 बच्चे लापता हुए। महीं साल 2018 में हसंख्या 9,800 थी। साल 2017 से 2018 में लापता बच्चों के मामलों में 7 प्रतिशत की वृध्धी हुई। गुमशुदगी करीब 12 प्रतिशत बच्चों का सालों तक कोई पता नहीं चल स लका है। कुल मिला कर यांकडे सरकार और प्रदेश के नागरीकों को चिंता में डालने वाले हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि यदि बच्चों के प्रति इस तरह से अपराध लगातार पढ़ रहे हैं तो प्रदेश का पुलिस तरंत्र क्या कर रहा है। अब देखना ह कि कमलनाथ सरकार इन आकड़ों में किस तरह से लगाम लगाती है और बच्चों के प्रति हुरहे अपराधों को रोकने के लिए क्या नई नीती लेकर आती है।